तो आज की इस वीडियों हम बात करने वाले हैं मसल असाइलम के F9 प्रीवर पोर्ट के बारे में कैसा है कहां से मैंने परचेस किया रेट कितना पड़ा क्या क्या चीज़ें मिलती हैं आपको F9 के साथ और बहुत सारी बाते करेंगे इस वीडियो को बट पहले अगर सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को तो जल्दी से जाके सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि बहुत सारे लोग देखतें बट सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं सो आमें जल्दी से अपना 20K पूरा करना और गीवबे में अगर पार्टिसेबेट नहीं किया तो नीचे लिंक है वहाँ से चाके आप पार्टिसेबेट कर सकते हो और 14 नमबर को मैं आपको रिजर्ट बता दूँगा कि विनर कौन था और उसके घर पे जो भी रिजिस्टेंस बैंड है जो मैंने बताया है वो डेलिवर करा दूँगा सो बात कर लेते हैं भाई स्प्री वर्काउट की मैंने से खरीदा था मसल एकसपी से मसल एक अच्छी साइट है जहां से आप अपने प्रोड़क्स खरी सकते हैं कोई स्पॉंसर्ड वीडियो नहीं है बट नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा वहाँ से चाके आ अपने बहुत बहुत बड़ा टाइम होता है आज की डेट में 3-4 दिन के अंदर डिलिवरी होनी चाहिए बट पता ने क्यों छे दिन लिया जबकि मैं वी से मंगाया था पूने में रहता मैं गाजियाबाद में वाट अब आजकल पूने में हूं तो पूने में इन्हें डि किया उसका भी बहुत अच्छा टेस्ट था एक चीज में आपको और बता दू कि इस डब्बे के साथ आपको यह ट्राइल पैक का एक पौश मिलेगा जिसमें आपको यह चार सेंपल मिलते हैं जो कि तीन प्रीवर्क आउट के हैं इनके अलग-अलग फ्लेवर्स हैं और यह जो सेंपल मिलता है वो है BCAA का जो की अगेन क्या फ्लेवर है औरेंज मैंगो कैंडी करके फ्लेवर एनके BCAA का तो यह सारी चीज आपको इसके साथ मिल जाती है तो काफी अच्छा एक पैक यह देते हैं करीब 25 सर्विंग का पैक है जो कि मुझे पढ़ा है अराउंड 1200 रु क्योंकि इसे पीने के बाद मेरे वर्कॉट में कोई चेंज नहीं आया क्योंकि मैं बहुत बड़ा फैन हूं C4 का और कर्स का उन दोनों के आगे यह बहुत फीका है उन दोनों के आगे बच्छों जैसा लगता है इसको पीने के बाद मतलब हो सकता है गर आप फर्स टाइम प्रे रहे हूं तो में भी आपको अच्छा लगे बट मैं काफी दिनों से प्रीवरकाओ यूज करता हूँ इदर आफ्स चल रहा था काफी दिनों से मेरा प्रीवरकॉट का लेकिन फिर बीस से कुछ मुझे नहीं आया कुछ अश्छा नहीं लगा कि मैंने प्रीवरकॉट आप लेते हो तो एक बॉडी में एक अलग सी खुजली सी होती है आपको लगे का शीटियां काट रही है वैसा भी कुछ उसने फील नहीं किया उसे बस लिपस के अराउंड थोड़ा सा लग रहा था ऐसा बट कोई असर नहीं है उसके वरकाउट में वह जैसा वरकाउट करता था वैसा ही किया तो कह सकते हैं कि अच्छा उप्शन नहीं है अगर आप पर्चेस करने के लिए सोच रहे हो तो बिल्कुल मत खरीदना अच्छा उप्शन नहीं है यसी कलेम करते हैं nutrition fact बात कर लेते हैं तो यह तो यह तो है 24 ग्राम के राउंड 1.5 ग्राम के राउंड आजिनीन देते हैं बट पता नहीं वह कहां जाता है मुझे तो कोई इसका सथ नहीं दिखा आपको दिखाऊ तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताना और यार मुझे कोई अच्छा सा प्रीवर्कॉट अगर आप यूज करें तो सजेस्ट कर सकते हो तो मैं वह ट्राइज जरूर करूंगा तो कि प् अच्छे अच्छे गिफ्ट आपको मिल सकते हैं आई मिन रिजिस्टेंस बैंड मिल सकते हैं आपको सो मिलते हैं नेक्स वोडियो में किसे नहीं टॉपिक के साथ तब तक के लिए बाई बाई